7.1.2 इसलामी समाजों में धार्मिक विविदता हमने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है कि किस तरह अरब में इसलाम धर्मिकी शुर्वात हुई पेगंबर मुहमत साहब ने आपस में जगडने वाले अरब कभीलों के बीच एक इश्वर वाद इश्वर की सबसंतानों के बीच भाईचारा उनके समक्ष सबकी समानता आधि बातों को फेलाया और उनमें एक्ता की भावना जगाई साथ साथ उन्होंने मूर्तियों वप्रतीकों की आराधना कर्मकांड और पुजारियों का सक्ति विरोध किया और सरल तरीके से सामुहिक प्रातना के द्वारा इश्वर तक पहुँशने की बात कही इन विचारों के प्रेणा से इसलाम धर्म शेग रही मध्य एशिया से लेकर इरान, इराक, मिस्र, उतरी आफ्रिका, स्पेन और तुर्की तक फैल गया इसलाम के साथ साथ इन सारे देशों ने अर्बी भाषा को साहित्तिक और धार्विक भाषा के रूप में अपनाया भारत को छोड़कर अधिकांज देशों में इसलाम ही लोगों का प्रमुक धर्म था और इसाई यहूदी अल्पसंख्यक समुदाय थे लेकिन हम पाते हैं कि इसलाम में भी बहुत विविधता थी हालकि इन सभी इसलामी सम्प्रदायों ने कुरान शरीफ को इश्वर का पैगाम माना और मुहम्मद नभी को उनका पैगाम पहुचाने वाला पैगंबर माना फिर भी इसलाम का मतलब क्या है? कुरान का असली मतलब और निहतार्थ क्या है? हमें क्या करना है, कैसे जीवन बिताना है, इश्वर का स्वरूप क्या है इस तरह के सवालों को लेकर बहुत मद्भेत थे एक बुन्यादी मद्भेत तो शिया और सुन्नी मुसल्मानों में बना पैगंबर के बाद क्या दैवी सत्ता उनके परिवार के उत्तरा धिकारियों में भी है शिया मानते थे कि पैगंबर उनके वन्षजों को मुसल्मानों के इमाम या रहनुमा माना जाना चाहिए लेकिन यह सुन्नियों को स्विकार नहीं था और वे किसी परिवार या व्यक्ति को विशेज दर्जा देने के पक्ष में नहीं थे बाद में शिया और सुन्नी दोनों के अंदर कई विभेद होते चले गए चलकर और गहरे मद्भेद उबरे खास कर उन लोगों के कारण जिनोंने युनानी दर्शन का अध्यन किया था इन्हें मोद्जला सामप्रदायक कहते हैं इनके अनुसार मनुष्य कर्म करने के लिए स्वतंत्र है यानि उसका काम पूरी तरह इश्वर की इक्षा अनुसार नहीं होता है अगर उसे यह स्वतंत्रता नहीं होती तो उसे उसके काम के लिए पुरस्कार या दंड नहीं दिया जा सकता है एक और विचार था कि इश्वर सर्व सक्तिमान नहीं हो सकता है क्योंकि वह गलत काम या अन्याय नहीं कर सकता है उनका यह भी मानना था कि देवी चमतकार या आप्राकृतिक घटनाय संभव हैं क्योंकि हर एक पदार्थ के अपने गुण होते हैं जो कभी बदल नहीं सकती उनका यह भी कहना था कि कुरान शरीफ का महत्व इश्वर के समान नहीं हो सकता है क्योंकि वह इश्वर का बनाया हुआ है यानि इश्वर की बांकिस रिष्टी की तरह उसके भी स्वतंत्र व्याख्या की जा सकती है उनका मानना था कि इश्वर ने मनुष्य को बुद्धी दिये ताकि वह भलाई और बुराई में अंतर कर सके इस कारण मनुष्य को किसी ग्रंथ के कथन से बढ़कर अपने विवेक का उपयोग करना चाहिए इस तरह के तरकों को लेकर इसलाम में बहुत वाद-विवाद हुआ और यहां तक की कुछ विचारों को इसलाम विरुद्ध माना गया मुटजला सामपरदाय के खिलाप करामी सामपरदाय का उदे हुआ और अशरी संप्रदाय ने दोनों के बीच सामनजस से इस्थापित करने का प्रयास किया लेकिन इसलाम में ऐसा कोई प्रावधार नहीं था कि कोई मौल्वी या खलीफा या सुल्तान यह दावा करे कि वह सबकी ओर से इसलाम की अधिकारिक व्याख्या कर सकता है विभिन लोग केवल अपनी विचार रख सकते थे और दूसरों से आगरह कर सकते थे कि उसे ही सच्चा इसलाम माने लेकिन उनके विचार माने ही जाए ऐसा जरूरी नहीं था इसलाम की व्याख्या के विकास में युनानी दाशनिक और वैग्यानिक साहित्य और आध्यात्मवादी सूफी संतों का यह प्रभाव महत्तुपूर रहा जिन विद्वानों ने युनानी गरंतों का अध्यन किया वे तारकिक सोच विज्ञानी कन्वेशन आधी पर जोर देते थे और संकेन धार्मिक सोच से हटना चाहते थे उनके प्रयास से मानव शरी शास्त्र, चिकित्सा शास्त्र, गडित, खगोल शास्त्र तथा कम्यागिरी रसायनों का अध्यन जिसमें लोग लोहे या अन्यधातों को सोना बनाने के विदी खोचते और प्रयोग करते थे को बहुत बढ़ावा मिला उन्होंने युनानी ग्रंथों के अलावा चीन और भारत के विज्ञानिक और गड़तीय साहित्त का भी अध्यन किया और अन्वाद किया इन्होंने प्रमुक थे अलबरुनी जिनोंने लगभक 1000 साल पहले भारत में कई वर्ष बिता कर यहां के ग्रंथों को पढ़ा और अर्भी में अन्वाद किया एक और व्यक्ति थे इब्न सीना जन्म सन 980 मृत्यू सन 1037 जो उसकाल के प्रमुक व्यद और दाशनिक थे चिकित्सा और दाशन के बारे में उनकी पुस्तकों का यूरोपिय भाषा में अन्वाद हुआ और आधुनिक काल की शुरुवात तक इसे चिकित्सकों को पढ़ाया जाता रहा यूरोपिय चिंतन पर प्रभाव शोड़ने वाले इसलामी दाशनिकों में इरान के गढ़तग्य अलख्वारिजमी जन्म 780 मृत्यू सन 850 तथा स्पेन के अलरुष्द जन्म 1126 मृत्यू सन 1190 के नाम अग्रणी है अलरुष्द प्रसेजी चिकित सकते उन्होंने अरस्तू, एरिस्टोटल वा अफलातून, प्लैटो की पुस्तुकों पर टीका भी लिखी इसके अलावा उन्होंने यह सिद्ध करने का प्रयास किया कि मनुष्य को अपने आसपास की दुनिया का अध्यन करना चाहिए और यह धर में विरोधी नहीं है उनका मानना था कि दर्शन, तार्किक सोच और विज्ञान की मदद से हम इश्वर को भी समझ सकते हैं यह विचार परंपरावादी मौलवियों वह सूफियों के विचारों के विप्रीत था अरूष्द जैसे इसलामी दाशनिकों की पुस्तकों का अनुवाद यूरोपिय भाशाओं में हुआ यह अनुवाद यूरोपिय वैचारिक क्रांती का एक कारक बनी सूफी संतों के विचार इन दाशनिकों से भिन्न थे सूफी संत यह मानते थे कि मनुष्य जीवन का धे इश्वर को प्राप्त करके उसमें समा जाना है यह इश्वर से गहरे प्रेम के द्वारा ही हो सकता है उन्होंने माना कि तारकिक सोच, दरशन या फिर बाहरी कर्मकार्ण आदी इसमें बाधक होंगे उनका मानना था कि मनुष्य विशेश साधनाओ जैसे ध्यान, जाप आदी से चरण दरचरण इश्वर तक पहुँच सकता है कुछ सूफी तो यहां तक मानते थे कि मनुष्य और इश्वर में कोई दूरी या अंतर नहीं हो सकता है कई सूफियों ने बौध और योग के ग्रंथों को फार्सी में अनुवात किया और उनका गहन अध्यन किया इस तरह के दार्शनिकों और सूफियों के विचारों से परंपरावादी मुसल्मान असहमत थे उन्होंने उनका पुर्जोर विरोध किया और उन्हें यातनाय भी दी लेकिन इन विचारों को मिटाया नहीं जा सका और वे विक्सित होते गए महिलाओं पर अलरुष्द के विचार अलरुष्द दुनिया के ऐसे विचारकों में से थे जिन्होंने महिलाओं को समान दर्जा देने की वकालत की थी उनका मानना था कि महिलाएं पुर्षों के बराबर की छमता रखती हैं और पुर्षों के स्वार्थ के कारण उन्हें पुर्षों की सेवा तक सीमित रखा गया है इससे समाज को हानी पहुँचती है क्योंकि समाज सार्वजनिक छेतर में महिलाओं के योगदान से वन्चित रह जाता है अपने कत्रों के पक्ष में उन्होंने अनेक महिला शाष्गों का उधारन दिया जिन्होंने मौका मिलने पर ना केवर अच्छा प्रशाषन दिया बलकि युद्ध में भी सफल सेनापती साबित हुई